ओके, तो अब एक बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक अपन स्टडी करते हैं, methods of producing plane polarised light. और method of methods of producing plane polarised light में भी जो इंपॉर्टेंट है वो फर्स्ट वाला अपन स्टडी कर रहे हैं। वेरियस मेथड्स है, वन बाय वन अपन हर एक मेथड को स्टडी करेंगे, पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो पेपर के लिए भी और कंपटीशन एग्जाम्स में भी जो ज्यादातर जिसमें से टॉपिक में से क्वेश्चन आ जाता है वो ये है पोलराइजेशन बाय reflection. ठीक है, पोलराइजेशन बाय reflection. तो ये दिया था एटीन हंड्रेड, 1808 में मॉलिस ने। ठीक है, और ठीक है, इसी को बोलते हैं Brewster लॉ। क्या बोलते हैं? Brewster law. तो देखो टॉपिक ध्यान रखना क्या है, ये हम बात करें methods of producing plane polarised light. तो प्लेन पोलराइज्ड लाइट अपन जो है वो प्रोड्यूस कर रहे हैं, और जो पहला फर्स्ट जो मेथड वो हम स्टडी कर रहे हैं वो है बाय reflection. तो reflection से अगर आप प्लेन पोलराइज्ड लाइट अचीव करते हो, reflection से अगर आप प्लेन पोलराइज्ड लाइट अचीव करते हो तो ये मेथड जो कहलाएगा वो क्या कहलाएगा? Polarisation by reflection. और इसी को Brewster लॉ भी कहते हैं, Brewster लॉ को कहते हैं, ये अभी आगे मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो पहले तो अपना फोकस इस पे रखो कि भाई पोलराइजेशन बाय reflection, reflection से पोलराइजेशन कैसे होता है। ठीक है, तो इसके लिए देखो Angle ऑफ इंसिडेंस की तो अपन बात कर लेंगे। देखो यहाँ पर अपन ने ग्लास ये ले लिया, ठीक है, मीडियम ले लिया ग्लास का, ठीक है, एयर है, ग्लास है, तो ए ओ जो है ये लाइट रे, इंसिडेंट लाइट रे। तो इंसिडेंट लाइट रे थोड़ा ध्यान से देखो क्या ये अनपोलराइज्ड है। अनपोलराइज्ड क्यों है? जो वाइब्रेशंस हो रहे हैं वो इन द प्लेन भी हो रहे हैं और परपेंडिकुलर टू द प्लेन भी हो रहे हैं। ठीक है, जो वाइब्रेशन हो रहा है आपको दिख रहे होंगे, अप डाउन एरोज दिख रहे हैं, डॉट भी दिख रहे हैं। तो ए ओ जो है, ए ओ यहाँ पर देखो आप, ए ओ क्या हो जाएगी? इंसिडेंट लाइट रे हो जाएगी, अनपोलराइज्ड है। अब ये इंसिडेंट, अभी ये सब छोड़ो, आपके आईपी क्या है, आरपी क्या है, अभी इस पे ध्यान मत दो। तो ये अनपोलराइज्ड लाइट है, ये इधर आ गई अनपोलराइज्ड लाइट, ठीक है, ये अनपोलराइज्ड लाइट इधर आ गई। तो हमने जो इंसिडेंट Angle लिया है वो क्या ले रखा है? आईपी। आईपी क्या ले रखा है? Incident angle. अब देखो बात देखना इसमें क्या है, ये इंसिडेंट Angle, आपने इंसिडेंट Angle कितना ले रखा है? आईपी। अब ये इंसिडेंट Angle आईपी है, और जब ये इंसिडेंट Angle आईपी है, ठीक है, ये इंसिडेंट Angle जब आईपी है आपका, तब क्या होता है, देखो आप क्लियरली देख सकते हैं, एक तो ओबी दिख रहा होगा, ओबी क्या हो गई आपकी? रिफ्लेक्टेड लाइट रे हो गई, ठीक है, और ओसी हो गई रिफ्रैक्टेड लाइट रे। क्लियर है यहाँ तक? ओबी तो हो गई आपकी रिफ्लेक्टेड लाइट रे और ये हो गई रिफ्रैक्टेड लाइट रे। अब बात यह है कि जब ये Angle यहाँ पर आईपी होगा, जब ये इंसिडेंट Angle जो है वो क्या होगा? आईपी होगा, जिसको कि अपन बोलते हैं Brewster Angle. क्या बोलते हैं? Brewster Angle बोलते हैं। ठीक है, ध्यान से देखना आप इसमें, है ना, क्या बोलेंगे उसको? Brewster Angle बोलेंगे। तो जब ये इंसिडेंट Angle आईपी होगा, तो ये इंसिडेंट Angle जब आईपी होता है तो ये ओबी और ओसी जो दिख रही है ना आपको रेज, ओबी जो है आपकी क्या है? रिफ्लेक्टेड लाइट है, और ओसी जो है वो क्या है? रिफ्रैक्टेड लाइट है। ये दोनों क्या होते हैं? एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। ये Angle जो है यहाँ पर बेटा कितना है? 90 डिग्री। बात आ रही है समझ में? इन दोनों के, ये जो दोनों रेज हैं ओबी एंड ओसी, ये क्या है? एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। अब ये परपेंडिकुलर है तो एक बात बहुत ध्यान देने की है, आप ओबी को देखो, ओबी जो है वो पोलराइज्ड हुई या नहीं हुई, ये देखो आप, ओबी जो है वो पोलराइज्ड है या नहीं है, देखो है पोलराइज्ड, ठीक है।
पोलराइज्ड है।
तो ये जो ओबी है ये क्या हो गई बेटा आपकी पोलराइज्ड हो गई। तो हम यही तो यही तो पढ़ना चाहते थे, यही तो हम स्टडी कर रहे थे। ये वाली जो ओसी है वो क्या है, अनपोलराइज्ड है, ठीक है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, है ना। तो हम यही तो करना चाहते थे हम, और बात हम reflection की कर रहे हैं तो हम तो रिफ्लेक्टेड रे को ही देखते हैं, ठीक है। तो आप देखें यहाँ पर ये जो reflection हुआ या ये जो रिफ्लेक्टेड रे अपन को मिली है, ये रिफ्लेक्टेड रे कैसे मिली है, पोलराइज्ड मिली है। कैसे मिली है, पोलराइज्ड। तो इसी को अपन बोलते हैं पोलराइजेशन बाय reflection. तो एक बार और मैं रिपीट करता हूँ, ध्यान से देखना कि ये, ठीक है, एक इंसिडेंट रे है एओ, वो क्या अनपोलराइज्ड है, अनपोलराइज्ड है तो इंसिडेंट हुई। तो ये जो इंसिडेंट Angle है, ये इंसिडेंट Angle आपको इस तरह से लेना है कि reflected ray and refracted ray क्या हो, एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो, ठीक है। तो जब reflected ray and refracted ray एक दूसरे के परपेंडिकुलर होगी तो ये जो Angle है इसको Brewster_angle कहेंगे। और Brewster_angle पर क्या होता है, Brewster_angle पर जो आपको रिफ्लेक्टेड रे मिल रही है वो कैसी मिलेगी, पोलराइज्ड मिलेगी। आई बात समझ में, क्लियर है, बात आ गई समझ में, है ना।
यस सर।
तो the Angle ध्यान से देखो, द क्या बोल रही है, the angle of incidence at which a beam of unpolarized light falling on a transparent surface, transparent surface is reflected as a beam of completely plane, beam of completely plane polarized light, ठीक है, completely plane polarized light is called polarizing और Brewster_angle, ठीक है। उसको क्या बोलेंगे अपन, उस इंसिडेंट Angle को क्या बोलेंगे अपन, पोलराइजिंग और Brewster_angle। आ रही है बात समझ में? And it is denoted by IP. किससे डिनोट करेंगे अपन इसको, आईपी से डिनोट करेंगे। आया नहीं आया समझ में, क्लियर है?
आईपी।
तो आप यहाँ ध्यान से देखें, यहाँ देखें
हाँ सर आ गया। सर इसमें अपन को एक लाइन और लिखनी चाहिए थी ना, पर आपने शायद रिफ्लेक्टेड और रिफ्लेक्टेड के बीच में 90 डिग्री वाले लिखना भूल गए।
क्या लिखे बोलो। अरे वो तो मैं सिखा रहा हूँ, अभी सब आएगा नीचे, मैं इसे पढ़ पढ़ के थोड़ा पढ़ा रहा हूँ तुम्हें, तो सिखा रहा हूँ।
अच्छा अच्छा, नहीं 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 नहीं, मैं तो ऐसे ही बोल रहा हूँ कि नोट्स कंप्लीट।
<laughs> वो तो सब आ जाए, सब आए, सब आएगा। अभी तो पूरा पेज है नीचे, वो तो चिंता मत करो, मैं जो काम करता हूँ पूरा करता हूँ, ये है, अगर कहा है कि करूँगा तो करूँगा।
हाँ। हाँ।
तो अभी यहाँ देखो आप भाई, लॉ ऑफ reflection से क्या होता है, ये आईपी है तो ये आईपी है, ठीक है। तो IP plus ninety plus RP, IP plus ninety plus RP is equal to one eighty degree, यानी आईपी प्लस आरपी कितना जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा। और आरपी इज इक्वल टू क्या लिख सकता हूँ मैं, 90 डिग्री माइनस आईपी। पी से मतलब पोलराइजेशन ले सकते हो आप, आई मतलब इंसिडेंट होता है, आई आर मतलब रिफ्लेक्शन होता है, ठीक है। तो ये यहाँ तक बात समझ में आ गई, ये क्लियर हो गया, ए ओ O B O C clear हो गया आपको, है ना, यहाँ तक क्लियर हो गया। अभी इसका डेरिवेशन है छोटा सा, और मैंने आपको इस तरह से पढ़ाई है रे ऑप्टिक्स का, आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है।
हाँ सर।
तो देखो ये जो साइंटिस्ट थे, लॉ मालूस का लॉ जरूर था, पर ये ब्रिटिश फिजिकिस्ट थे डेविड Brewster, उसने कहा था, उन, उन्होंने ये लॉ दिया था कि at polarizing angle IP, at polarizing angle IP, reflected and transmitted rays are perpendicular to each other. आ गई ना लाइन, आ गई। और देखो बड़ी स्पेशल आई है, तरीके से लिखी हुई है ना, रेड पेन से और इससे।
हाँ सर हाँ सर बिल्कुल।
At polarizing angle IP reflected and transmitted rays are perpendicular to each other. Snell's law लगा सकते हैं। स्नेल्स लॉ लगाने का भी मैंने अपन, हमने जिस तरह से पढ़ा है मैंने बिल्कुल उसी तरीके से इसको अपना कन्वर्ट करा है अपने उसमें कि भाई अगर ये हम एयर को वन मीडियम ले लें, ग्लास को सेकंड मीडियम ले लें, रे कैसे आ रही है वन से टू में आ रही है, तो हम क्या लिखेंगे, refractive index of medium two with respect to one, mu two one करेंगे और mu two one is equal to क्या आएगा, mu two by mu one आएगा और sine I P divide by sine R P आ जाएगा। म्यू टू जो है वो ग्लास है तो ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू ले लेते हैं, मैंने डायग्राम में ही बताया हुआ है। म्यू फर्स्ट मीडियम हमारा एयर है तो एयर के लिए mu one is equal to one कर देते हैं। तो ये पूरे मैंने अपने पहले जो अपन ने रे ऑप्टिक जिस तरह से पढ़ी है उसी के नोटेशन में मैंने इनको कन्वर्ट कर दिया है आपके लिए, ठीक है।
यस सर।
तो ये mu divide mu divide by one आ जाएगा, ये sine I P divide by R P आ जाएगा। आरपी आपने निकाला है नाइनटी माइनस आईपी निकाला है ना, ये रहा देखो आरपी इज इक्वल टू क्या निकाला आपने, नाइनटी माइनस आईपी निकाला है, क्लियर है बात, ठीक है। तो 90 माइनस आईपी लिख दो, ये आ गया आपके पास mu is equal to ten IP.
हाँ सर।
तो ये फॉर्मूला है जो आपको, ये फॉर्मूला है जो आपको ध्यान रखना है Brewster_angle के लिए। तो Brewster_angle म्यू, म्यू तो क्या हो गया, जो मीडियम है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो गया, एंड टेन आईपी, ठीक है, आईपी क्या हो गया आपका, Brewster_angle हो गया। सारा कॉन्सेप्ट जो है इंपॉर्टेंट जो अपना ये लॉ है और Brewster_angle जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये सारा इसी पेज पर आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। क्लियर हुई बात, ठीक है।
हाँ सर।
इजी, इजी लग रहा होगा, कोई दिक्कत मुझे लगता है कोई दिक्कत आएगी आपको इसमें, ठीक है।
हाँ सर।
तो बस इसको अपन Brewster जो टॉपिक पढ़ रहे हैं अपन, ठीक है, Brewster_angle का, इसको कंक्लूड करते हैं अपन यहाँ पर। और कंक्लूजन में ये है, यहाँ आ जाते हैं, mu is equal to ten I P, this relation is known as Brewster law, ठीक है। Mu is equal to ten I P जो हमने करा है, तो ये जो लॉ होता है इसको क्या बोलते हैं अपन, Brewster लॉ कहते हैं। तो ये mu is equal to ten I P ध्यान रखना, क्या कहेंगे इसको, Brewster लॉ कहेंगे। द लॉ स्टेटमेंट आपको यहाँ मिल जाएगा, the law states that, the law states that, ये स्टेटमेंट आपको मिल जाएगा। The law states that the tangent of the tangent मतलब ये टेन थीटा जो है, the tangent of the polarizing angle of incidence of transparent medium is equal to its refractive index. तो इस तरह से ये लॉ होता है, Brewster लॉ जिसको कहते हैं, और ये आईपी Brewster_angle है, और ये फॉर्मूला है mu is equal to ten IP जो कि आपको लर्न करना है, ध्यान रखना है। आ गया समझ में, क्लियर है, ठीक है।
हाँ सर।
तो बात यह है कि देखो ये इंपॉर्टेंट है, पोलराइजेशन बाय reflection, ये इंपॉर्टेंट है, ये हमने स्टडी कर लिया, पर आप मेजर हेडिंग पे भी ध्यान दो। मेजर हेडिंग जो है वो method of producing plane polarised light है, तो आगे जाके और भी मेथड पे अपन लोग बात करेंगे, पर ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना आप, ठीक है।
Yes sir.